नमस्कार दोस्तों, आज चूँकि 11 बजे कोई कार्यक्रम है, इसलिए आज मैंने कल ही डिक्लेयर कर दिया था कि मैं साढ़े दस बजे आज आपसे इसमें मुखातिब होऊंगा। मैं अभी इन दिनों बात कर रहा हूँ अपनी कविता की, जिसका नाम है जीवन का सच। जीवन का सच कविता का आज आखिरी छंद लेकर, आखिरी पद लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। और वो पद क्या है, ये मैं आपके सामने आज डिस्कस करना चाहता हूँ। मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। ये जीवन की सच कविता का आखिरी स्टैंजा, आखिरी पद, आखिरी छंद मैं आपके सामने यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। आइए एक बार फिर पुनः पूरी कविता को अब आज आपके सामने दोहराता हूँ। चाहत है कुछ पाने की तो मेहनत करो। करेक्शन, चाहे कुछ पाने की तो मेहनत करो। दुनिया की कठिनाइयों से तुम डट कर लड़ो। वही सफल होता है जो सजग है, वही सफल होता है जो सजग है। व्यर्थ की आपाधापी से तुम मत अड़ो, व्यर्थ की आपाधापी से तुम मत अड़ो। अनुशासित रहना सीख लो जीवन में, अनुशासित रहना सीख लो इस जीवन में। फिर दुनिया के पहाड़ पर तुम हंस कर चढ़ो, फिर दुनिया के पहाड़ पर तुम हंस कर चढ़ो। विनम्र बनो, सहृदय बनो और संतोषी भी। विनम्र बनो, सहृदय बनो और संतोषी भी। कोई शंका हो तो महान जीवनियों को पढ़ो, कोई शंका हो तो महान जीवनियों को पढ़ो। और आज का स्टैंजा मैं आपके सामने पहले ही गा चुका हूँ, वो ये है, मेहनत करो, मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। दलजीत वीर जी मुझे देख रहे हैं, सर वेलकम टू यू. तो दोस्तों, मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। ये एक ऐसी चीज़ है जो सिख धर्म का मूल मंत्र है। गुरु नानक देव जी कह गए हैं कि किरत करो, वंड छक्को ते नाम जपो। काम करो, जो जो मिले, जो कमाओ, उसे बांट के खाओ और फिर ईश्वर का नाम लो, और फिर ईश्वर का नाम लो। तो मेरे भाई साहब रविंदर और मेरी जो भाभी हैं, बहू हैं गुरदीप, वो जुड़ गई हैं। तो मैं आपके सामने आज अपने जो मेरी कविता है जीवन का सच, उसका आखिरी स्टैंजा आज मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। और वो स्टैंजा था, मेहनत करो बांटो और सबको गले लगाओ, मेहनत करो बांटो और सबको गले लगाओ, सोचो समझो और आगे बढ़ते चलो। बिना सोचे समझे नहीं बढ़ना है, बिना सोचे समझे नहीं बढ़ना है। सोचो समझो और आगे बढ़ते चलो। मैं बता रहा था गुरु नानक देव का जो मूल मंत्र सिख धर्म को उन्होंने दिया है वो यही दिया है, किरत करो, वंड छक्को ते नाम जपो। मैंने भी अपने आखिरी मक्ता में, मैंने भी कविता के आखिरी छंद में यही कहा है, मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। मेहनत करो, बांटो और सबके गले लगाए, और सोचो समझो और आगे बढ़ते चलो। बिना सोचे समझे नहीं, सोचो समझो और आगे बढ़ते चलो। चाहे कुछ पाने की तो मेहनत करो, दुनिया की कठिनाइयों से तुम डट कर लड़ो। वही सफल होता है जो सजग है, वही सफल होता है जो सजग है। व्यर्थ की आपाधापी से तुम मत अड़ो। अनुशासित रहना सीख लो इस जीवन में, अनुशासित रहना सीख लो इस जीवन में। फिर दुनिया के पहाड़ पर तुम हंस कर चढ़ो, फिर दुनिया के पहाड़ पर तुम हंस कर चढ़ो। विनम्र बनो, सहृदय बनो और संतोषी भी, विनम्र बनो, सहृदय बनो और संतोषी भी। कोई शंका हो तो महान जीवनियों को पढ़ो, कोई शंका हो तो महान जीवनियों को पढ़ो। और आज का जो मक्ता मैंने आज जो आपके सामने डिस्कस किया वो ये था कि मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ। मेरी बहन हरप्रीत ओबेरॉय जुड़ गई हैं, थैंक यू वेरी मच. मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ, सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। इस कविता से हमें बहुत सी नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं। बहुत कुछ चीज़ें हमें मालूम हैं, मगर हम उनको रिवाइज करके यदि अपने जीवन में ढाल लेते हैं तो हम अपने जीवन का पूरा आनंद ले सकते हैं। छोटी छोटी सी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं कि दुनिया की कठिनाइयों से आपको कैसे लड़ना है, कुछ पाना है तो मेहनत करनी है। उसके बाद मैंने आपने बोला है कि जो सजग होता है वही सफल होता है। यदि आज के बदलते युग में हम सजग नहीं हैं और वही पुरानी परिपाटियों को लेकर चल रहे हैं तो बहुत जल्दी ही हम मेन लाइन से बाहर हो जाएँगे। अनुशासित रह कर रहना यदि हम सीख लेंगे तो फिर दुनिया के पहाड़ पर हम हंसकर चढ़ सकते हैं। इसके बाद विनम्र बनना, सहृदय बनना और संतोषी बनना, ये हमारे चरित्र में होना चाहिए। नहीं तो कोई शंका यदि हो तो किसी जीवनियों को पढ़ के आप उस शंका को दूर कर सकते हैं। और मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ, ये अंत में मैंने बोला है, मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ, सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। बहुत बहुत धन्यवाद इस कविता को पूरा सुनने के लिए। पिछले पाँच दिन से मैं इस कविता को आपके सामने गा रहा हूँ और अब कल फिर आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए कल ग्यारह बजे, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.